जय महाकाली मित्रों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने एस एम bhakti gyaan channel में। मित्रों, शिव महापुराण के इकतालीसवें अध्याय के अनुसार भगवान विष्णु शंकर जी और माँ पार्वती से आज्ञा लेकर और आकाशवाणी से प्रेरित होकर शंखचूड़ का रूप धारण करके वृंदा के पास पहुँचे। अपने स्वामी को आया देख वृंदा बहुत प्रसन्न हुई और पति के चरणों को धोकर प्रणाम कर रोने लगी और फिर उनसे युद्ध के बारे में पूछने लगी। शंखचूड़ रूपी रमापति ने हंसकर अमृत सदृश वचनों में युद्ध का समाचार यह कहकर बतलाया कि ब्रह्मा जी ने हमारी और शंकर की संधि करा दी है, इसलिए मैं अपने घर तुम्हारे पास चला आया हूँ और शिवजी शिवलोक को चले गए हैं। ऐसा कह विष्णु जी ने वृंदा के साथ शयन कर विहार भी किया। वृंदा को विष्णु जी पर भ्रम हुआ तो वह तर्क करने लगी और बोली, अरे तू कौन है, सत्य कह, तूने मेरे सतीत्व धर्म को क्यों भंग किया? मैं तुझे श्राप देती हूँ। वृंदा के श्राप से भयभीत हो विष्णु जी ने बहुत ही सुंदर रूप धारण किया, लेकिन वृंदा ने अपना पतिव्रत भंग हुआ जान उन पर क्रोध किया और कहा, हे विष्णु, तुम में दया नहीं है, तुम्हारा मन पाषाण के समान है। तुमने मेरे सतीत्व धर्म को भंग कर मेरे स्वामी का वध कराया है, इसलिए मैं तुम्हें श्राप देती हूँ कि तुम पत्थर हो जाओ। ऐसा कहकर शंखचूड़ की सती वृंदा अत्यंत विलाप करने लगी। उसके विलाप को देख विष्णु जी ने शंकर जी का स्मरण किया। शंकर जी शीघ्र ही वहां प्रकट हो गए और उस दुखिया को जगत की नश्वरता समझाते हुए उसकी तपस्या का फल देकर कहा कि इस शरीर को त्याग तुम दिव्य देह धारण कर हरि के साथ विहार करो। साथ ही तुम्हारा यह शरीर छूटने पर भारत में गंडकी नदी होगी और देवन पूजन के साधन से कुछ काल में तुम मेरे वर से प्रधान रूपा तुलसी नाम से विख्यात हो जाओगी और स्वर्ग, पाताल तथा मृत्यु तीनों लोकों में तुम सर्वदा हरि की समीपता पाओगी और सब वृक्षों में तुम्हारा श्रेष्ठ स्थान होगा। तुमने जो हरि को श्राप दिया है तो उसके प्रभाव से तुम गंडकी नदी के रूप में और ये हरि पाषाण रूप में स्थित रहेंगे। वहां पहने दांतों वाले करोड़ों कीड़े उस शिला को छेद कर उसमें चक्र बना देंगे और उसका नाम शालिग्राम होगा। ऐसा कहकर शिवजी अंतर्ध्यान हो गए। वृंदा ने उस देह को त्याग कर दिव्य देह प्राप्त की और कमलापति के साथ वे वैकुंठ लोक को चली गईं। मित्रों, अगर आपको आज की ये धार्मिक जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।